Welcome back to the Maths Warriors. आप लोग चैनल से जुड़े हुए हैं। डेली बाय डेली मैं देख रहा हूँ कि एक ना एक मैं आपको एक अच्छा वीडियो देने की कोशिश करता हूँ जिससे आपकी नॉलेज बढ़े और उन चीज़ों को आप समझें। कल का जो वीडियो था वो NPS और OPS से रिलेटेड था, है ना। न्यू पेंशन स्कीम क्या है, Old Pension Scheme क्या है, क्यों इतना मुद्दा बना हुआ है, क्यों राज्य सरकार है अब फिर से दोबारा, अ, OPS ला रही है, जैसा कि अभी राजस्थान सरकार ने किया, झारखंड करने वाली है, मुंबई में भी चल रही है बात, जहां पर भी बीजेपी नहीं वहां पर इस तरीके की बात क्यों हो रही है, है ना। तो उत्तर प्रदेश के जो सरकारी टीचर है उसकी क्या इनकम है, है ना, उसकी सैलरी क्या है, ग्रॉस सैलरी क्या। अगर एक बंदा NPS कटा रहा तो उसका नेट सैलरी कितनी बच रही है, है ना। तो यहाँ पर मैंने दो सैलरी स्लिप ली है, जिसमें से एक है ग्रॉस सैलरी की, एक है नेट सैलरी। मतलब आप समझ रहे हो, एक बंदा विद NPS, एक विदाउट NPS, ठीक है। दो सैलरी स्लिप के माध्यम से मैं बहुत अच्छे से आपको समझाने की कोशिश करूंगा। चलिए शुरू करते हैं, है ना। चैनल पर अगर आप पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और जुड़े रहें डेली अपडेट के लिए, ठीक है। मानव संपदा उत्तर प्रदेश, ये सब कुछ लिखा होगा, office of block education officer, ठीक है, ये सारा कुछ लिखा होगा। और अगर हम बात करें salary slip of month January, ये भी रिसेंट मंथ की ही सैलरी स्लिप है, ठीक है, salary slip for month of January, ठीक। यहां पर नाम होता है बंदे का, ठीक है, आपका डेजिग्नेशन क्या काम है, तो असिस्टेंट टीचर, पोस्टिंग ऑफिस, यहां पर कॉलेज का नाम होता है, ठीक है, जिस विद्यालय में आप पढ़ा रहे हैं। तो यहां पर आते हैं मेन मुद्दे पर कि बेसिक पे, ग्रेड पे, डीए, एचआरए, ये क्या है, है ना, इसको समझते हैं। तो जो ये आप देख रहे हैं यहाँ पर बेसिक पे, ठीक है, मैं यहाँ पर दिखा पाऊंगा आपको कि बेसिक पे, हाँ ठीक है, तो बेसिक पे जो आपको स्क्रीन पर ये दिख रहा है छत्तीस हजार पांच सौ, बयालीस सौ ग्रेड पे के बंदे का यही होता है, ठीक है। पे पे ये बढ़ते जाते हैं, फर्स्ट पे, सेकंड पे, जितना आप दिन तक काम करते जाएंगे, जितनी आपको सालें होती जाएंगी, उतना ये थोड़ा सा इंक्रीजमेंट होता जाता है, पे वन, पे टू, पे टू, थ्री करके इस तरीके से। ग्रेड पे बयालीस सौ। आपको यहाँ पर एक जानकारी एडिशनल दूंगा कि यूपीएसआई जो होता है वो भी बयालीस सौ ग्रेड पे की ही जॉब होती है, जितना यहाँ पर ग्रेड पे है, ठीक है। उनके कुछ बहुत अलाउंसेज थोड़े बहुत अच्छे होते हैं, बाद बाकी जो बेसिक होता है वो छत्तीस हजार पाँच सौ ही होता है, ठीक। डीए, ये देखिएगा, डीए होता है डियरनेस अलाउंस, ठीक है, जो कि कहलाता है महंगाई भत्ता, है ना। तो जो ये डीए अभी इंक्रीज हुआ है, ठीक है, उसके बाद का है, तो ये इकतीस परसेंट, कितना है भाई, इकतीस परसेंट, थर्टी वन परसेंट महंगाई भत्ता होता है।
हो चुका है, जो कि बेसिक पे का ही निकाला जाता है और इसमें ऐड हो जाता है, ठीक है। तो बेसिक पे इतना हो गया, ये हो गया। H R A house rent allowance, ठीक है, जो कि बहुत कम मिलता है यहाँ पर, तेरह सौ चालीस रुपये। ये एच आर ए आप जब सेंट्रल एम्प्लॉई होंगे तो वहाँ पर सत्ताईस परसेंट के अराउंड आपको एच आर ए मिलता है, जो कि काफ़ी अच्छा होता है। इसीलिए वहाँ की सैलरी बयालीस सौ ग्रेड पे वाले की ज़्यादा होती है, ठीक है। और वहाँ पर कई सारी और सुविधाएं मिलती है, जैसे कि आपको टी ए हो गया, टी ए होता है एक, ठीक है, टी ए होता है ट्रेवल अलाउंस, और फिर एक टी ए ऑन डी ए भी मिलता है, मतलब ट्रेवल अलाउंस पर भी महंगाई भत्ता मिलता है, इसलिए वहाँ पर और सी जी एच एस की भी सुविधा होती है, तो इसलिए थोड़ा सा सेंट्रल की जो नौकरी होती बेहतरीन होती है, ठीक है। और ये देखिए कुछ नहीं मिल रहा है, छह पर्सनल स्पेशल, ठीक है, अदर अर्निंग कुछ है नहीं इनकी। अब ये बंदा NPS कटा रहा चार हजार सात सौ बयासी रुपए का पर मंथ, ठीक है। तो जो ये जैसे कि ये है, कल मैंने आपको बताया ही था कि चार हजार सात सौ बयासी ये रुपए उसका जमा होगा, उस जो तीन कंपनी में जाता है, एस बी I, U T I और एल आई सी में, तीन जगह इनका पैसा लगता है। तो ये हो गया, ये हंड्रेड परसेंट टोटल अमाउंट इसका चला जाएगा, प्लस इसका जो है, ठीक है, बात को समझना, और ये कहाँ से निकलता है, दस परसेंट होता है, तो ये इसका ही निकाला जाता है, किसका किसका, छत्तीस हजार पांच सौ प्लस ग्यारह हजार तीन सौ पंद्रह, बेसिक प्लस डीए का दस परसेंट लगाया जाता है NPS पर, तो वो यहाँ पर इनका NPS चला गया। और चार हजार सात सौ बयासी रुपए ये प्लस इसी में इसी का, बात को समझना, इसी में इसी का चालीस परसेंट और ऐड करके चार हजार सात सौ बयासी में चालीस परसेंट और ऐड करके सरकार लगाती है, ठीक है, वो और ऐड हो जाता है, है ना, वो सरकार ऐड करती है। तो ये सारी चीजें समझ गए आप, यही कल मैंने समझाया था। अगर आपको इन डिटेल समझना है तो वहां पर आप समझ सकते हैं, ठीक है। तो ये बंदा इस तरीके से कटा रहा है, ग्रुप इंश्योरेंस, इंश्योरेंस होता है बीमा सत्तासी रुपए, वो सबका कटता है। तो इनका जो टोटल डिडक्शन है इतने रुपए का है, तो इनकी जो सैलरी आ रही चवालीस हजार दो सौ छियासी रुपए आ रही है, ठीक है। कितनी इन हैंड सैलरी इसको बोलते हैं या नेट पे बोल सकते हैं, कुछ भी आप बोल सकते हैं, इन हैंड सैलरी। तो आपको समझ में आया कि NPS कटता जो है, इन्होंने सब्सक्रिप्शन ले रखा है, तो ये होता है बेसिक प्लस टीए का दस परसेंट ये कटवाते हैं, फिर उसके बाद वो हंड्रेड का हंड्रेड परसेंट चला जाता है, उसके बाद उसी का चालीस परसेंट निकाल के, इसी का चालीस परसेंट, चार हजार सात सौ बयासी का चालीस परसेंट निकाल के और ऐड करके, ठीक है, सरकार लगा देती है, ठीक है। तो ये थोड़ा सा बेनिफिट है, है ना, मतलब इसी में और ऐड हो जाएगा, समझ रहे हो? आपका हंड्रेड परसेंट ये अमाउंट जा ही रहा है एक फिक्स, और उसके बाद चालीस परसेंट और ऐड करती है सरकार, और वो पूरा पैसा शेयर मार्केट में लगता है। इसी का साठ परसेंट आपको रिटायरमेंट के बाद मिल जाएगा, चालीस परसेंट की पेंशन बनेगी। ये है कॉन्सेप्ट, ठीक है। अगली सैलरी स्लिप देखते हैं, नहीं तो आप हेक्टिक हो जाएंगे थोड़े से समझने में, ठीक है। और जिसको पहली बार ये वीडियो देख रहा है वो देख सकता है वहां जाके, उस चीजों को समझ भी सकता है, है ना। यहां पर अगर देखें, ये दूसरा बंदा है जो कि नहीं कटवा रहा, ठीक है, NPS छत्तीस हजार पांच सौ, बयालीस सौ ग्रेड पे, डीए कितना ग्यारह हजार तीन सौ पंद्रह, एच आर ए तेरह सौ चालीस, ठीक है, एच आर ए बता दिया, हाउस रेंट अलाउंस, ठीक ठीक ठीक, ये सारा हो गया। अदर अर्निंग कोई है नहीं इन लोगों की। एंड ये देखिए इंश्योरेंस इनका भी कटता है सत्तासी रुपए। तो इनका जो देखिएगा नीचे देखिएगा, इनकी जो टोटल अर्निंग है उनचास हजार एक सौ पचपन रुपए है total earning. Deduction, total deduction इनका मात्र सत्तासी रुपए ही कट रहा है इंश्योरेंस वाले। तो इनका जो नेट पे आ रहा उनचास हजार अड़सठ रुपए, यही सैलरी है। आप इन हैंड सैलरी इसी को बोलते हैं, उनचास हजार अड़सठ। अगर आप ग्रॉस सैलरी की बात करें तो उनचास हजार एक सौ पचपन रुपए ये एक प्राइमरी के अध्यापक को प्रेजेंट टाइम मिल रहा है, ठीक है। अब इसमें क्या होगा, कुछ लोगों की समय अब अगर अड़सठ हजार पाँच सौ वालों से बात करेंगे तो उनकी सब ये सैलरी उनहत्तर हजार वालों की, इस बात को भी मैं आपको बता दूं, यहाँ पर मेंशन कर दूं। अगर आप अड़सठ हजार पाँच सौ वाले से बात करेंगे तो होगा क्या, जो उनका वो आप बेसिक पे देख रहे हैं वो बढ़ जाता है, ठीक है, क्योंकि हर एक बार एक स्केल बढ़ती है पे की, है ना, हर एक ईयर में, तो उनको तीन, तीन साल अराउंड हो चुके हैं, तो इस वजह से, है ना, तो उनकी सैलरी थोड़ी सी ज़्यादा होगी, तीन, दो तीन हज़ार रुपये बस, बहुत ज़्यादा नहीं, दो तीन हज़ार, क्योंकि उन लोगों का डीए फ्रीज रहा बीच में तो फर्क नहीं पड़ा। तो ये है भाई साहब। तो एक होती इन हैंड सैलरी, एक होती है ग्रॉस सैलरी, एक ये डिडक्शन। तो ये तो इन हैंड इनके पास आ रहा है, इस बंदे के पास जो मतलब नहीं कटवा रहा है NPS, उसके पास आ रहे हैं उनचास हजार अड़सठ रुपए, ठीक है। और जो कटवा रहा उसके पास रुपए आ रहे हैं कितने, यहाँ पर आप देख सकते हैं, सॉरी यहाँ पर देखते हैं, चवालीस हजार दो सौ छियासी रुपए। दोनों की देखिए टोटल अर्निंग सेम है, ठीक है। टोटल डिडक्शन इनका इतना ये रुपए कटवा रहे हैं, जिसमें कि NPS कट रहा। ओपन माइंडेड चीजों को समझें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि NPS जो बंदा कटवा रहा है उसको कहीं ना कहीं बेनिफिट है, कोई घाटे का सौदा नहीं। कल को अगर मान लीजिए ओल्ड OPS यहाँ पर भी राज्य स्तर में लगेगा तो ये पूरा पैसा जो है पूरा जीपीएफ अकाउंट में चला जाएगा। जीपीएफ क्या होता है, जनरल प्रोविडेंट फंड, जो कि पहले कटता था अब नहीं कटता है। तो बहुत सारी चीजें हैं यार, ये थोड़ा सा आप लोग समझेंगे तो समझ में आएंगी, इन पर रिसर्च करिएगा, समझिएगा कि जनरल जीपीएफ क्या होता है, पीपीएफ क्या होता है, है ना, तो आपको चीजें समझ में आएगी। प्राइवेट प्रोविडेंट फंड और जो NPS होता है दो प्रकार का होता है, टीयर वन, टीयर टू, ठीक है। टीयर वन गवर्नमेंट एम्प्लॉइज के लिए, टीयर टू कोई भी खोल सकता, आप भी खोल सकते हो, वो सारा पैसा शेयर मार्केट में लगता है। बीमा कंपनीज होती हैं, ठीक है। एलआईसी का भी अभी शेयर मार्केट, अ, भारत सरकार ने बेची दी है चौहत्तर परसेंट, तो उनका आईपीओ जारी होने वाला है। आईपीओ बोलते हैं इनिशियल पब्लिक ऑफर, ठीक है। तो चलिए जुड़े रहिएगा Maths Warriors के साथ, मिलते हैं अगले वीडियो में। जानकारी बहुत दे दी है कम ही समय में, तो आप लोगों को अच्छी लगी हो तो वीडियो शेयर करें, जुड़े रहे Maths Warriors के साथ। कोई दिक्कत आ रही कुछ समझने में तो जरूर कमेंट करें, टेलीग्राम में आप कर सकते हैं, मुझे पर्सनल भी आप पूछ सकते हैं, कोई डाउट हो। मिलते हैं।